भोजन वगैरह की जो समस्या है उसको तत्काल कार्रवाई की जाए, इनको रहने की व्यवस्था की जाए, खाने पीने की व्यवस्था की जाए। अभी तो यही किया जा सकता है।
इसके अलावा आप अन्य गाँवों में भी गए थे, वहाँ पे क्या स्थिति थी?
नहीं, इतनी भयावह स्थिति नहीं थी अन्य गाँवों में, लेकिन यहाँ सबसे ज़्यादा दुखदाई और खतरनाक स्थिति है।
देखा जाए तो यहाँ पे कोई अभी तक अधिकारी यहाँ पर गाँव का दौरा पहुँचे नहीं आए।
अभी आपके सामने ही लोग कह रहे हैं कि इन लोगों की कोई व्यवस्था नहीं है।
खाने की व्यवस्था है, रहने की व्यवस्था।
योगेश्वर सिंह के जनसंपर्क के पीछे कहीं विधानसभा चुनाव तो नहीं। लोकसभा चुनाव में अपनी दावेदारी करने वाले योगेश्वर सिंह इन दिनों क्षेत्र में दौरे पर है, बाढ़ और कटान पीड़ितों से भेंट मुलाकात भी कर रहे हैं। वही योगेश्वर सिंह के जनसंपर्क के पीछे कयास यह लगाए जा रहे हैं कि वह विधानसभा चुनाव की तैयारी में है। इस संबंध में योगेश्वर सिंह ने बताया कि हमारा लक्ष्य लोकसभा चुनाव का है, मैं विधानसभा चुनाव की तैयारी में नहीं हूं। मेरा क्षेत्र में रहना इसलिए आवश्यक है कि जनता को यह महसूस न हो कि लोकसभा चुनाव बीतने के बाद मैं जनता से दूर हो गया हूं। मैं एक जनसेवक के रूप में जनता के बीच खड़ा हूं और आगे भी रहूंगा। योगेश्वर सिंह बीते लोकसभा चुनाव को देखते हुए क्षेत्र में कड़ी मेहनत और जनसंपर्क किया था, लेकिन वह जिस दल से टिकट चाहते थे उन्हें उस दल से टिकट नहीं मिला, जिसके चलते उन्हें चुनाव मैदान से बाहर होना पड़ा। लेकिन उनका जो संकल्प था कि वह क्षेत्र की जनता में बने रहेंगे, उस संकल्प के साथ आज वह खड़े हैं। बांसडीह विधानसभा क्षेत्र के कई बाढ़ व कटान क्षेत्रों का योगेश्वर सिंह दौरा किया और आगे भी उनका दौरा चलता रहेगा।